अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge 4 indian. आज की वीडियो में हम बात करेंगे Azipro 500 Tablet के बारे में। अब इस एजीप्रो टैबलेट के क्या फ़ायदे हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, कैसे लेना है और क्या इसकी प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए, सबसे पहले हम प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो सेवेंटी वन रुपीज़ सेवेंटी पैसे में ये आपको तीन टैबलेट मिलती हैं। एक स्ट्रिप आएगी जिसके अंदर आपको तीन टैबलेट मिलेंगी। अब देखिए, प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है, तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बताया है। और ये जो है cipla pharma वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इस एजीप्रो को कहाँ से ख़रीदना है, तो देखिए इसको आप कोई भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हो और इसको डॉक्टर की सलाह से लें तो बेहतर रहेगा। अब बात करें इंग्रेडिएंट के बारे में या फिर इसके कंपोजिशन के बारे में, इसमें क्या-क्या है, तो देखिए इसमें है Azithromycin जो कि रहेगा 500 mg में। अब देखिए हम इसके फ़ायदे के बारे में बात करें तो सबसे पहले तो ये मैं बता दूं कि ये जो Azithromycin या एजीप्रो है ना, ये एक antibiotic होती है, एक antibiotic मेडिसिन या टैबलेट है ये। तो देखिए ये जो बनाई गई है मेनली bacterial infection के लिए बनाई गई है। बहुत सारे bacterial infection ऐसे होते हैं जिनको ये ख़त्म करने में Azithromycin काफ़ी असरदार दवाई होती है। अब जैसे कि कोई respiratory infection है आप, आपको, या फिर कोई lungs में, फेफड़ों में इन्फेक्शन है तो उसमें भी फ़ायदा करती है। अब आपने देखा होगा कि सर्दी खांसी बुखार, सर्दी खांसी बुखार में काफ़ी ज़्यादा जो है ये एजीप्रो चलती है। अगर सर्दी खांसी है साथ में बुखार भी आ रहा है तो काफ़ी असरदार मेडिसिन होती है, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है इससे। अब देखिए typhoid जो fever होता है ना, उसमें भी काफ़ी असरदार मेडिसिन होती है। अगर आपको typhoid fever आ रहा है तो बिल्कुल आप इस Azipro 500 Tablet को ले सकते हो। अब इसके अलावा देखिए सर्दी खांसी बुखार के साथ गला ख़राब होता है या फिर नाक में इन्फेक्शन या फिर आँख में इन्फेक्शन, तो उसमें भी इसको दिया जाता है। अब देखिए इसके अलावा skin में भी कई प्रकार के ऐसे इन्फेक्शन होते हैं जिसमें कि ये Azipro 500 Tablet चलाई जाती है। इसके अलावा एसटीडी जैसी बीमारी में चलाई जाती है, जिसको बोलते हैं sexual transmitted disease, gonorrhea जैसी जो बीमारियां होती हैं उसमें भी इसको दिया जाता है। तो ये इसके जो मेन फ़ायदे थे या जो मेन मेन जो कंडीशंस होती हैं उसमें ये मेडिसिन दी जाती है, उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब देखिए बात कर लेते हैं डोज के बारे में, कैसे इसको लेना होता है। तो देखिए एक टैबलेट आपको एक दिन में एक ही बार लेना है और इसको केवल तीन दिन तक लेना होता है। जैसा कि आपने देखा कि इसमें तीन टैबलेट ही आती हैं। तो देखिए जिस समय आप लेते हो, जैसे कि आज सुबह लिया तो कल भी इसको सुबह लेना है, ऐसा नहीं कि आज सुबह ले लिया कल रात में ले रहे हैं, ऐसा नहीं। आपको सेम टाइम पर ही लेना है जिस टाइम पर आप इसको लेते हो। तो तीन दिन तक लेना है और इसको कुछ भी खाने के बाद लेना है तो बेहतर रहेगा।
और सिंपल इसको पानी के साथ लेना होता है। अब मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए मेडिसिन नहीं है। बच्चों के लिए अलग से जो है लिक्विड फॉर्म में जो है ये मेडिसिन अवेलेबल होती है और कम एमजी में आती है। अब प्रेगनेंसी में लेडीज़ ले सकती हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह से। अब देखिए प्रेगनेंसी में कोई इन्फेक्शन होता है तो antibiotic तो लेना पड़ेगी, लेकिन डॉक्टर की सलाह से ही लेना है। अब इसको कब तक लेना होता है तो देखिए जैसे कि आपको पता है कि इसमें तीन टैबलेट है तो तीन ही दिन लेना है, लेकिन कुछ कुछ कंडीशन ऐसी होती हैं कि इसको लंबे समय तक चलाया जाता है। लंबे समय तक मतलब ज़्यादा लंबे समय तक नहीं, लेकिन वो डॉक्टर की सलाह से। बाकी इसको तीन दिन ही लेना है। अब साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो देखिए साइड इफ़ेक्ट में आपको नोजिया जैसा लगता है, लग सकता है, पेट खराब हो सकता है, दस्त लग सकते हैं, इसके अलावा आपको उल्टी हो सकती है। तो इस टाइप से साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि हर किसी को नहीं होते हैं। ख़ास तौर से पेट में दिक्कत जो होती है ना, ये इसका जो है कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। अब इधर कोई दूसरी मेडिसिन आप पहले से ले रहे हैं तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं, तो देखिए याद रखिए कोई अलग से दूसरी antibiotic नहीं लेना है। इसके अलावा अगर आपको कोई दूसरी, जैसे कि कोई मल्टीविटामिन की, कैल्शियम की, डायबिटीज़ की, बीपी की, ये कोई मेडिसिन चल रही है ना तो ये ले सकते हैं, लेकिन antibiotic अलग से नहीं लेना, नहीं तो बहुत ज़्यादा ओवरडोज हो सकता है। अब इसके अलावा देखिए फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा अगर आप ये Azipro 500 Tablet लेते हो तो। तो देखिए जैसे कि इसमें तीन टैबलेट है ना, तो तीन दिन आपको लेना पड़ेगा और आपको देखिए दो डोज आप लोगे ना तो दो डोज में ही फ़ायदा मिल जाएगा। तो तीन दिन का डोज है, बहुत ही कम डोज होता है Azithromycin का। बाकी दूसरी अगर कोई antibiotic के बारे में बात करें ना तो उनको एक दिन में दो बार खाना पड़ता है, वो भी पाँच दिन तक। इसको केवल तीन दिन खाना है, वो भी एक टैबलेट। अब लेकिन देखिए इधर मैं कुछ एडवाइस भी दूंगा अगर आप ये मेडिसिन या टैबलेट लेते हो तो, जैसे कि अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, और जंक फूड, ऑयली ये सब बंद कर दिए, सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। मसाले वाला खाना, बाहर का खाना पीना, ये सब ना लें। आप हेल्दी डाइट लें, हेल्दी लाइफ रखें, फल लें, फ्रूट्स लें, सलाद लें, पानी ज़्यादा पीजिए, ये सब करिए इसके साथ। तो ये मेरी एडवाइस फॉलो करिए और साथ में इस मेडिसिन को लेते जाइए तो आपको अच्छा और जल्दी रिजल्ट मिलेगा। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.